नमस्कार साथियों, मैं हूं Manmohan Bhatt. अब तैयारियां शुरू हो गई हैं लोकसभा चुनाव की और उत्तराखंड के जो पांच सांसद हैं उनकी धुकधुकी भी बढ़ी हुई है। शीर्ष नेतृत्व जो बीजेपी का है वो किस पर दाव लगाएगा, किस किस की छुट्टी हो सकती है और क्या किसी नए युवक को, युवाओं को मौका बीजेपी लोकसभा चुनाव में दे सकती है, ये अटकलें इन दिनों आम चर्चा का केंद्र बनी हुई है। बीजेपी से लेकर तमाम जो राजनीतिक घटनाओं पर बारीक नजर रखते हैं और इसके कुछ कारण हैं। कारण बड़े सीधे हैं। लोकसभा चुनाव से पहले के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने एक बार फिर से सत्ता पर कब्जा जमा लिया है। बीजेपी की जो रणनीति थी उसमें वो कामयाब हो गई और रणनीति के बाद, मतलब विजय होने के बाद, बीजेपी ने युवाओं पर दाव लगाया। अब एक वर्ग कह रहा है कि युवाओं को मौका मिलेगा, इसलिए युवा वर्ग जो बीजेपी का है वो उत्साहित है, लेकिन एक अनुभवी वर्ग भी है जो उत्साहित है। उसका एक कारण है, बीजेपी ने राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना में कुल 21 सांसदों को चुनाव लड़ाया। अनुभव, उसकी खास बात थी कि एक नेता जब चुनाव लड़ने के लिए विधानसभा क्षेत्र में गया संसद सदस्य, तो उसके पास अनुभव होना चाहिए, उसकी लोकप्रियता होनी चाहिए और वो ना सिर्फ अपनी विधानसभा सीट बल्कि आसपास की सीटों को भी प्रभावित करे। मतलब एक सांसद जो होता है उसके क्षेत्र में कई विधानसभा सीटें होती हैं। जैसे उत्तराखंड में एक सांसद, एक संसद सदस्य के हिस्से में चौदह विधानसभा सीटें आती हैं। तो अगर एक सांसद विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए गया तो चौदह सीटों को प्रभावित करे, अगर हम उत्तराखंड का आकलन करें तो। इस आधार पर अनुभवी और लोकप्रियता का पैमाना मानकर चुनाव लड़ने के लिए भेजे उम्मीदवार लोकसभा संसद सदस्यों को। लेकिन जीत के बाद युवाओं को मौका दिया, इसलिए दोनों तरफ के जो वर्ग हैं, युवा वर्ग और अनुभवी वर्ग, बीजेपी के भीतर दोनों वर्ग उत्साहित हैं कि उनका नंबर लोकसभा चुनाव में आएगा। एक बात बीजेपी के कई वरिष्ठ नेताओं से हम बात करते हैं जो दिल्ली में बैठते हैं, वो एक बात कहते हैं कि हमें एक ऐसे नेता की जरूरत है भविष्य के लिए जो ना सिर्फ मोदी के नाम पर चुनाव जीते, बल्कि वो ऐसी क्षमता रखे कि मोदी का नाम तो इस्तेमाल हो ही, मोदी के नाम पर तो वोट मिले ही, उसका अपना प्रभाव अपने क्षेत्र में हो और तब वो जीत हासिल कर सके। इससे जीत बड़ी हो जाएगी, जीत की संभावनाएं थोड़ी बढ़ जाएंगी। तो ऐसे उत्तराखंड में कौन से नेता हैं जो अपने दम पर चुनाव जीत सकते हैं?
अगर बीजेपी के पाँच सांसदों की हम बात करते हैं तो दो वर्तमान सांसद तो उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। रमेश पोखरियाल निशंक हरिद्वार का प्रतिनिधित्व करते हैं और तीरथ सिंह रावत गढ़वाल संसदीय सीट का प्रतिनिधित्व करते हैं। दोनों को दोनों उत्तराखंड की कमान अपने हाथों में ले चुके हैं, मुख्यमंत्री रह चुके हैं। अजय भट्ट वर्तमान में रक्षा राज्य और पर्यटन मंत्री की हैसियत से काम करते हैं मोदी मंत्रिमंडल में। अजय टमटा जो अल्मोड़ा के सांसद हैं, वो भी कपड़ा राज्य मंत्री की हैसियत से काम कर चुके हैं। राजलक्ष्मी शाह, माला राजलक्ष्मी जो टिहरी के सांसद हैं, उन्होंने अभी तक किसी मंत्रिमंडल में कोई बड़ा काम नहीं किया है। किसी भी राज्य में या केंद्र में कोई बड़े पद पर वो नहीं रही है, लेकिन फिर भी उनका टिकट लगातार बचता रहा है। इस बार किस किस का टिकट बचेगा, किस किस की छुट्टी होगी और किस किस को मौका मिलेगा, इस बात को लेकर चर्चा हो रही है। इस बीच कांग्रेस में भी मंथन लगातार चल रहा है। कांग्रेस के सबसे वरिष्ठ नेताओं में से एक हरीश रावत, उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री, वो अपना दावा लगातार लोकसभा चुनाव में कर रहे हैं। हरिद्वार में दौरे हो रहे हैं और हरिद्वार को वो एक बार फिर से अपनी कर्मस्थली बना सकते हैं, इस बात की चर्चाएँ जोर हैं। ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत में भी हरिद्वार सीट पर चुनाव लड़ने की बात हरीश रावत लगातार कहते हैं। हरीश रावत का एक बयान आया। इस बयान में हरीश रावत ने कहा कि दो तीन ऐसी सीटें हैं जिन पर कांग्रेस बढ़त बना सकती है। तीन सीटों का उन्होंने खास तौर पर जिक्र किया। अल्मोड़ा, अल्मोड़ा पिथौरागढ़ मतलब जो सीट है, उसके अलावा नैनीताल उधम सिंह नगर जो सीट है, और तीसरी हरिद्वार संसदीय सीट। इन तीनों सीटों पर हरीश रावत कहते हैं कि कांग्रेस बेहतर प्रदर्शन कर सकती है, जबकि दो सीटें खुलकर हरीश रावत ने मान लिया है कि वो कांग्रेस की रेंज से बाहर है, टिहरी और पौड़ी संसदीय सीट। पौड़ी संसदीय सीट आमतौर पर गढ़वाल संसदीय सीट के नाम से जानी जाती है। यानी बीजेपी के लिए एक इशारा वो कर गए हैं कि बीजेपी का जो भी नेता टिहरी और गढ़वाल संसदीय सीट से चुनाव लड़ेगा उसके जीत की संभावनाएँ बढ़ जाएँगी, और इसीलिए टिहरी और गढ़वाल संसदीय सीट पर बीजेपी के नेताओं की सक्रियता भी काफी ज्यादा है। हर व्यक्ति यहीं से टिकट मांगने की कोशिश कर रहा है। खबर इस तरीके की भी है कि कुछ ऐसे नेता अपने टिकट में बदलाव की बात भी कर सकते हैं। राजनीतिक चर्चाएँ इस तरीके की भी हैं कि कुछ नेता अपने टिकट को टिहरी और पौड़ी तक ले जाना चाहते हैं कि यहाँ से वो चुनाव लड़ें। होगा क्या मालूम नहीं, बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व तो जिसे जिम्मेदारी देगा उसे वो बात माननी पड़ेगी। लेकिन हरीश रावत ने यह बयान क्यों दिया? क्या उन्होंने चुनाव से पहले ही कांग्रेस को कमजोर कर लिया? कई लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि हरीश रावत ने यह बयान देकर बीजेपी के पक्ष में ही माहौल बना दिया है और मान लिया है कि दो सीटों पर तो कांग्रेस कहीं मुकाबले में ही नहीं है और तीन सीटों पर ही कांग्रेस और बीजेपी के बीच में मुकाबला होगा। मैं आपको बताऊँ, हरीश रावत के इस तथ्य का कारण बहुत स्पष्ट है। अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ में जितनी सीटें जीतने की उम्मीद बीजेपी कर रही थी विधानसभा चुनाव में, उसे अनुमान से कम सीटें मिली। कांग्रेस ने ठीक ठाक फाइट वहां पर दी। और उधम सिंह नगर जिले में और हरिद्वार जनपद में कांग्रेस ने बीजेपी को हरा दिया विधानसभा चुनाव में। इसलिए कांग्रेस मैदानी क्षेत्रों में थोड़ा ज्यादा सक्रिय होना चाहती है, मैदानी क्षेत्रों में अपनी जीत की उम्मीद उसे थोड़ा सा ज्यादा दिखाई देती है। मैदानी क्षेत्रों को अगर हम समझें तो जो आईएनडीआईए इंडिया गठबंधन है, उसके मुताबिक भी जो ओबीसी, दलित और मुस्लिम समीकरण यहां पर बनता है, वो ऐसा मान के चल रहे हैं कांग्रेस के नेता कि उसमें उनको बढ़त मिल सकती है अगर ये समीकरण ठीक से सद गया और ये सारे लोग अगर मिलकर बीजेपी के खिलाफ वोट देंगे तो कांग्रेस की स्थिति मजबूत हो जाएगी। लेकिन होगा क्या इस बारे में फिलहाल किसी को मालूम नहीं है। चाहे वो सरकार है धामी साहब की, चाहे वो बीजेपी का संगठन है उत्तराखंड का, चाहे कांग्रेस का संगठन है, सारे लोग अभी मंथन में जुटे हुए हैं कि किस सीट पर क्या समीकरण है, किस सीट से किसको उतारा जा सकता है। वैसे आपको एक चीज और बताऊं कि जो उत्तराखंड के पांच सांसद हैं, इन पांचों सांसदों का जो रिपोर्ट कार्ड है वो शीर्ष नेतृत्व के पास पहुंच चुका है। अलग-अलग एजेंसीज लगातार सर्वे कर रही हैं और उन सर्वे के जो रिपोर्ट्स हैं उससे आलाकमान भलीभांति परिचित है। जेपी नड्डा साहब ने अभी एक इंटरव्यू दिया था आज तक को, और उसमें उन्होंने एक बात बहुत स्पष्ट रूप से पूरे देश भर में बीजेपी की परिपाटी को परिलक्षित करते हुए कही थी कि हर कार्यकर्ता पर उनकी नजर होती है। कौन व्यक्ति क्या कर रहा है, कौन व्यक्ति सिर्फ कैमरे के आगे काम कर रहा है और कौन व्यक्ति ग्राउंड में काम कर रहा है, उस पर बारीक नजर संगठन की है। मतलब उन नेताओं पर तो खास तौर पर नजर है जो टिकट की दावेदारी भविष्य में कर रहे हैं। मतलब विधानसभा के संदर्भ में जिन राज्यों में चुनाव हुआ वहां के संदर्भ में और अब लोकसभा के संदर्भ में ऐसे तमाम उम्मीदवारों पर पैनी नजर संगठन की है कि वो व्यक्ति क्या कर रहा है। तो ऐसे में कोई नेता बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व को ठगने की कोशिश करे, झूठ बोलने की कोशिश करे, यह संभव नहीं है। हर व्यक्ति का लेखा जोखा, हर नेता का लेखा जोखा, हर सांसद का लेखा जोखा शीर्ष नेतृत्व के पास है। वो क्या फैसला लेगा यह देखने वाली बात होगी। क्या जिस तरीके से चौंकाने वाले उम्मीदवारों को विधानसभा चुनाव में उतारा, उसी तरीके से चौंकाने वाले उम्मीदवारों को वो मैदान में उतारेंगे, या अनुभव और योग्यता, लोकप्रियता का पैमाना भी साथ में चल रहा होगा। वैसे हमने देखा है उत्तराखंड में भी बहुत सारे ऐसे विधायक, बहुत सारे ऐसे सांसद हैं जो अपनी छवि से ज्यादा मोदी साहब की छवि के आधार पर चुनाव जीते हैं।
इस बात का इल्म शायद नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार या उनकी जो रणनीति बनाने वाली टीम है उनको भी है। अब देखना यह है किस किस के टिकट कटेंगे, किस किस की लॉटरी लगेगी, किन युवाओं को मौका मिलेगा, युवाओं को मौका मिलेगा या अनुभव को रखने वाले लोकप्रिय नेताओं को एक बार फिर से मौका मिल सकता है। अभी के लिए साथियों इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाजत दीजिए, नमस्कार।